दोपहर में डेढ़ या ढाई बजने के आसपास कोई टाइम पूछ दे तो आप मजाक में साढ़े एक और साढ़े दो बोल दे तो सामने वाला कुछ सेकंड्स के लिए चकरा जाएगा ना, और फिर उसकी हँसी उड़ जाएगी। अक्सर हम हँसी मजाक में ऐसा करते हैं, लेकिन क्या आपने कभी दिमाग लगाया है कि ऐसा क्यों है? मतलब घड़ी में जब साढ़े तीन या साढ़े चार वगैरह बजते हैं तो हम साढ़े तीन या साढ़े चार वगैरह बोलते हैं, तो फिर डेढ़ और ढाई को साढ़े एक, साढ़े दो क्यों नहीं बोलते? ये फंडा केवल टाइम के साथ ही नहीं है, बल्कि रुपयों पैसों के हिसाब या लेन देन में भी और गिनती वाली अन्य स्थितियों में भी ये ऐसा ही बोला जाता है। जैसे डेढ़ सौ, ढाई सौ ऐसे रुपए बोला जाता है। इसी तरह डेढ़ किलो, ढाई किलो, डेढ़ मीटर, ढाई मीटर, डेढ़ लीटर, ढाई लीटर वगैरह बोला जाता है। ये हम भारतीयों के अभ्यास में बैठ गया है। हमारे मुँह से साढ़े एक या साढ़े दो निकलता ही नहीं है। इसके पीछे की वजह जानते हैं। दरअसल भारत में जो गणित का सिस्टम है, यानी कि इंडियन काउंटिंग सिस्टम जो चला आ रहा है, उसमें डेढ़ और ढाई के अलावा सवा, पौने वगैरह का भी प्रचलन है। ये शब्द फ्रैक्शन में चीज़ों को बताते हैं। भारत में ये अति प्राचीन काल से इस्तेमाल होता चला आ रहा है। अब सवाल ये उठता है कि ये फ्रैक्शन होता क्या है, तो आइए इसे भी समझते हैं। फ्रैक्शन होती है किसी पूर्ण संख्या के किसी भाग या हिस्से को बताने वाली संख्या, यानी दो पूर्ण संख्याओं का भागफल फ्रैक्शन है। जैसे कि तीन में दो से भाग दिए तो ये डेढ़ होगा। अलग-अलग देशों में फ्रैक्शन को लिखने के तरीके भी अलग-अलग रहते हैं। फ्रैक्शन का आधुनिक ढंग भी भारत की ही देन है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुराने समय में तो एक चौथाई, सवा, पौने, डेढ़ और ढाई तक के पहाड़े भी पढ़ाए जाते थे। वहीं ज्योतिष विद्या में अभी भी फ्रैक्शन के अंकों का इस्तेमाल किया जाता है। भारत में वजन और समय को फ्रैक्शन में भी नापा जाता है। ये शुरू से ही भारत के मूल गणित के शब्द रहे। ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Facts with Fun को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। साथ ही हमें कमेंट्स में बताइए कि आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं।